हेलो किसान भाइयों, आज मैं आपके लिए ऐसी पाँच फसलें लेकर आया हूँ जो आपको लाखों रुपए कमा के दे सकती हैं तीस से पचास दिन के अंदर। आप इन फसलों को लगाकर अच्छे से पैसा कमाएँगे कि आप थोड़े समय में ज़्यादा profit पाएँगे और, और इसमें इन्वेस्टमेंट भी आपकी कम रहेगी, मतलब कि लागत भी बहुत कम आएगी। तो आपको वीडियो को बड़े ध्यान से देखना है और वीडियो को पूरा देखना है। इसमें बताएँगे कि कैसे आपको करना है, किन फसलों में क्या-क्या स्प्रे शेड्यूल रहेगा, कौन-कौन सी फसलें हैं, कौन-कौन से आप बीज ले सकते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो चलिए बताते हैं। पहली जो फसल है हमारी वो रहेगी मूली। आपको क्या करना है, आप अगर एक एकड़ में mooli ki kheti करते हैं तो और July में लगाते हैं तो आपकी ये फसल, जैसे कि अगर आप पंद्रह July से लगाते हैं, दस July से लगाते हैं या बीस July से लगाते हैं, तो ये फसल आपकी पंद्रह अगस्त से लेकर पच्चीस तीस अगस्त तक तैयार हो जाएगी और आप इसकी दस से पंद्रह दिन के अंदर हार्वेस्टिंग करके आप इसे मार्केट में बेच सकते हैं। इस समय पर जितनी भी सब्जियां होती हैं उनकी रेट हाई होती है, तो इसकी जो मूली की रेट होती है बीस से पच्चीस रुपये किलो की रेट, रेट होती है और आपका एक एकड़ में पच्चीस, एक सौ पच्चीस क्विंटल से लेकर डेढ़ सौ क्विंटल तक मूली का प्रोडक्शन हो जाता है। तो आप इसे कर सकते हैं मूली को। और दूसरी फसल रहेगी मिर्च की। आप shimla mirch लगा सकते हैं, पर, पर इसमें एक एकड़ का इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको एक एकड़ के लिए पचास हज़ार रुपये चाहिए इसमें। तो आप ये थोड़ा रिस्की होता है। तो आप shimla mirch की भी यह लंबे समय तक चलने वाली फसल है। ये आपकी फरवरी मार्च तक ये फसल चलती है, तो लंबा पैसा भी देती है। जैसा इसमें पैसा लगता है वैसा ही ये आपको प्रोडक्शन देती है। तो जो मूली की जो वेराइटी की बात करें बीज की, तो मूली का जो आपको बीज लेना है वो सोमनी seeds का एक्स थर्टी फाइव लेना है। और जो बात करें shimla mirch की, तो आप shimla mirch में जैसे कि सेमनीज कंपनी के huntington आती है उसे ले सकते हैं, या फिर आप सावन ले सकते हैं, या आप स्पिनिक्स ले सकते हैं। बात करें अगली फसल की, तो अगली फसल रहेगी आपके लिए तीसरी फसल रहेगी धनिए की। आप फसल कर सकते हैं। जो धनिए की फसल होती है उसमें profit काफ़ी अच्छा होता है। कम पैसे में, मान लीजिए डेढ़ दो हज़ार रुपये के बीज में आप एक एकड़ में पूरा बीज बेकर और आपको 200 से लेकर 300 रुपये किलो तक की रेट मिल सकती है धनिए की। और ये भी फ़सल आपकी एक महीने के अंदर तैयार हो जाती है, तो आप इसे भी लगा सकते हैं। अगली फ़सल की बात करें चौथी फ़सल की, तो चौथी फ़सल की बात करते हैं तो चौथी फ़सल रहेगी आपकी, आप कर सकते हैं जो आपका पत्ता गोभी होता है या आप करमकल्ला कहते हैं उसे कर सकते हैं। यह भी आपकी पचास से साठ दिन के अंदर तैयार हो जाती है। कुछ अर्ली वैरायटी आती हैं तो आप इन्हें भी कर सकते हैं। जो कल्ला होता है आप इसे अपने खेत में डायरेक्ट बोकर भी कर सकते हैं या आप इसकी पहले नर्सरी भी लगा सकते हैं। इसमें वैरायटी रहेंगी सेमरीज की, आप ले सकते हैं। कुछ वैरायटी अच्छी वैरायटी आती हैं, आप बायर कंपनी की आती हैं, डॉक्टर्स कंपनी की आती हैं, तो आप इन कंपनियों से किसी का भी सीड ले सकते हैं। अगली बात करें पाँचवें जो फसल की, तो वो हमारी रहेगी, आप क्या कर सकते हैं कि आप टमाटर कर सकते हैं। टमाटर की जो अर्ली वैरायटी हैं वो भी अभी बरसात के मौसम में पचास से साठ रुपये किलो आराम से बिक जाता है आपका मिनिमम, जो जो अर्ली वैरायटी होती हैं, तो आप उन्हें भी लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप लगा सकते हैं जो नामधारी कंपनी का है, 520 नंबर है, आप इसे लगा सकते हैं। और भी कई एंजल कंपनी का आता है, आप उसे लगा सकें लगा सकते हैं। लक्ष्मी इनपुट कंपनी का आता है, उसे भी आप लगा सकते हैं। बात करें इनमें थोड़ा देखिए, आपको बरसात के बाद इस इनमें जितनी भी फसल ये मैंने बताई हैं, आपको पाँच से छः अंदर दिन के अंदर आपको इन सभी में स्प्रे करना होगा। फंगीसाइड, थोड़ा सा इंसेक्टिसाइड को लेकर आपको सभी में स्प्रे करना होगा और थोड़ा खरपतवार का ध्यान रखना होगा। बस आप अगर इतना ही कर लेंगे तो आपको अच्छा profit हो जाएगा जून जुलाई की फ़सलों में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।